दोस्तों आज हम बात करेंगे बाजरे की रोटी के फायदों के बारे में सर्दियों की मीची मीची ठंड और बाजरे की गरम गरम रोटी इससे अच्छा कोई कॉंबिनेशन हो ही नहीं सकता जितना अच्छा ये combination है उससे भी अच्छे है बाजरे की रोटी के फाइले बाजरे की रोटी आपके शरीर के लिए बहुत ही पौश्टिक और स्वास्ते वर्दक होती है इसे पंजाब राजस्थान से लेकर बिहार की ग्रामीर हिराकों में भी खाया जाता है बाजरे की रोटी खाने से कई तरह की बिमारियों से शरीर बचा रहता है आज मैं बताती हूँ आपको इसको बनाने की विधी बाजरे की रोटी बनाने के लिए 2-3 कप बाजरे का आठा और 4 कप गिरूं का आठा ले फिर उसमें स्वात के अनुसार नमक डाले और फिर इसे अच्छी तरह मिला ले इसके बाद इस मुलायम हाटे की लोई बनाकर इससे बहुत पत्ली और गोल अकार में रोटी बनाए और इसे गरम तभय पर तब तक से के जब तक इसका रंग दोनों तरब से भूरा ना हो जाए और उसके बाद थोड़ा मक्खन या घी डाल कर गरम गरम खाएं और अब जानते हैं बाजरे की रोटी से बोने वाले फायदों के बारे में बाजरे की रोटी रोज खाने से diabetes का खत्रक कम होता है। बाजरे की रोटी में मौझूद गुर्ण 1 diabetes को प्रभाब को रोकते हैं। इसमें cancer जैसी खतरनाक बिमारी से लड़ने वाले और उनको रोकने वाले तत्वो होते हैं। जो लोग बाजरे की रोटी को खाते हैं उन्हें cancer लोग नहीं होता। बाजरे की रोटी खाने से शरीर में ताकत और एनर्जी आती हैं क्योंकि इसमें कई तरह के प्राक्रिस्टिक गुर्ण होते हैं। जो शरीर को अंदर और बाहर दोनों तरीके से एनर्जी देते हैं जिससे आपकी ठतान भी कम लगती है। जिन लोगों में हार्ट प्रॉब्लम हो वो बाजरे की रोटी जरूर खाएं। बाजरे में मौझूद पोटाशियम और कैल्शियम हार्ट इटैक की दिक्कत को नहीं होने देते। ऐसी निटी तो आज हर इंसान की प्रॉब्लम बन गई है। ऐसे वे बाजरे की रोटी खाने से एसी डिटी की समस्या खतम हो जाती है। और डाइजेस्टिव सिस्टम भी ठीक रहता है। बाजरे की रोटी खाने का असली मज़ा तो चूरने में सेख कर आता है। लेकिन अगर आप इसे अपने गैस पर भी बनाएंगी तो इसमें जो कोशब तत्रू है वो आपको मिलेंगी। तो देशी चीज़ों को अपने रोज मज़ा की डाइट में शाहिए कीजिए इससे बहुत फायदा होगा। ऐसी ही शरीप के फायदों की जुड़ी बाते लेकर हम फिर आएंगे। तब तक जुड़े रहे हमारे साथ। अपक्यल